इज़राइल ने कहा कि उसने हमास के एक बहुत बड़े कमांडर को मार डाला है. ऐमन नौफ़ाल हमास का सेंट्रल गाजा ब्रिगेड का कमांडर था. अब इज़राइल के रक्षा मंत्री ने कहा कि ये युद्ध लंबा चलेगा, लेकिन अब ईरान की तरफ से आई दो बड़ी वार्निंग बहुत खतरनाक इशारा कर रही है.
ये लेबनान सीरिया का बॉर्डर है और सामने इज़राइल के टावर हैं. टावर पर छोटे रडार भी लगे हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम भी लगे हैं और सर्विलांस कैमरे भी लगे हैं. तभी झाड़ियों में से निकलती है एक स्नाइपर की राइफल और फिर देखिए क्या होता है. पहले रडार पर गोली फायर होती है, फिर कम्युनिकेशन सिस्टम तोड़ा जाता है, फिर सर्विलांस कैमरे पर गोली पड़ती है. यह सब कुछ इज़राइल लेबनान बॉर्डर पर हो रहा है. इज़राइल डिफेंस का पूरा निगरानी स्ट्रक्चर हिजबुल्लाह ने उखाड़ना शुरू कर दिया है. लेकिन इसके बाद जो होता है वो नेतन्याहू को डरा देगा. यह हनीता बॉर्डर पॉइंट है. यहां एक मिसाइल निकलती है और सीधे बॉर्डर पर खड़े इज़राइल के मरकावा टैंक को फोड़ देती है. एक बार देखिए हमला कैसे होता है. धुआं छटता है तो इज़राइल के बाकी टैंक भागने लगते हैं. दूसरा वीडियो दुहैरा बॉर्डर पॉइंट से आया है. यहां भी इज़राइल का मरकावा टैंक घूम रहा था और फिर होता है एक बड़ा हमला. Hezbollah anti tank missile fire करता है. मिसाइल टैंक की तरफ बहुत तेजी से बढ़ती है और इज़राइल के मरकावा में बहुत बड़ा धमाका होता है. लेबनान बॉर्डर पर इज़राइल के टैंक पर हमलों का वीडियो बहुत डराने वाला है. इजरायली टैंक के ऐसी तबाह होने की तस्वीरें जब ईरान पहुंची तो वहां के विदेश मंत्री ने बहुत खतरनाक बयान दे दिया. हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि अगले कुछ घंटों में इज़राइल पर बड़ा हमला हो सकता है. हिजबुल्लाह की तरफ इशारा करते हुए ईरान ने कहा है कि अगर ईरान और लेबनान ने इज़राइल को जवाब नहीं दिया तो इज़राइल की सेना तेहरान और बेरूत पर कल हमला कर देगी.
صورت تداوم جنایات جنگی رژیم کودک‌کش اسرائیل علیه ساکنان غیر نظامی غزه هر احتمالی متصور هست.
इसमें कोई शक नहीं कि इज़राइल की फौज जिस तरह से गाजा को हजारों टन बम मारकर समतल कर रही है, इसने ईरान को बहुत ज्यादा बेचैन कर दिया है। ईरान ने पूरे पश्चिम एशिया का एक एक इंच नापकर इज़राइल की ताकत का पूरा अंदाजा लगा लिया है।
इज़राइल लेबनान बॉर्डर पर बहुत कुछ ऐसा हो सकता है जो युद्ध को गाजा से निकालकर उत्तरी इज़राइल की तरफ ले जाए। गाजा के आसपास पहले ही बहुत ज्यादा तनाव है, लगातार गोलाबारी हो रही है और अब हिजबुल्लाह का खतरा यहां महसूस हो रहा है। इज़राइल पर हमले का खतरा इसलिए बढ़ चुका है क्योंकि ईरान के supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ने अमेरिका तक को चेतावनी जारी कर दी है।
अली खामनेई ने कहा है कि अगर गाजा में इज़राइल के जुल्म खत्म नहीं हुए तो दुनिया की कोई ताकत मुसलमानों को रोक नहीं पाएगी। हमास के हमले के बाद ईरान ने इस वक्त अपने मिलीशिया गुटों और मित्र देशों को एक्टिव कर दिया है। सऊदी अरब, जॉर्डन और मिस्र से भी इज़राइल को कड़वे शब्द ही मिले हैं। इस वक्त हिजबुल्लाह भी एक्टिव है, इस वक्त सीरिया भी एक्टिव है, इस वक्त इराक में आईएसआईएस का खात्मा करने वाली फोर्स हश्द अल शाबी भी तैयार है। इस वक्त यमन भी एक्टिव है। सितंबर महीने में ही यमन ने अपनी मिलिट्री परेड निकाली थी और इस परेड में ऐसी ऐसी मिसाइल और ड्रोन दिखाए जो इस इलाके में अमेरिका और उसके दोस्तों को परेशान कर सकते हैं। यमन वो देश है जिसने पिछले 8 वर्षों तक सऊदी अरब और उसके 15 साथी देशों से युद्ध लड़ा, जिस युद्ध में उसके खिलाफ अमेरिका भी रहा, ब्रिटेन भी रहा और इज़राइल ने भी यमन के खिलाफ मदद की। अब वही यमन अमेरिका और इज़राइल दोनों को ललकार रहा है।
ومن رباط الخیل ترهبون به عدو الله.
युद्ध की ऐसी ललकार, ऐसा गुस्सा, आप इस इलाके को पश्चिम एशिया कहकर बुलाइए, इसे खाड़ी कहिए या फिर मिडिल ईस्ट, नाम कितने भी हों, लेकिन इस वक्त यूक्रेन के बाद दुनिया का सबसे खतरनाक इलाका कोई है तो वो यही जमीन है। पिछले 4 दशकों से यह इलाका युद्ध देख रहा है। यमन के इस मिसाइल का नाम है तूफान, जो 1000 किलोमीटर की रेंज तक मार कर सकती है। इस मिसाइल से यमन ने सऊदी अरब को कई बार डराया है। इज़राइल को भी लगता है कि यमन को ऐसे और हथियार मिल सकते हैं और फिर वो उसके लिए खतरा बन जाएंगे। ईरान भी यही डर फैलाना चाहता है। जाहिर है कि इज़राइल के लिए ये एक नया फ्रंट साबित हो रहा है। अब गाजा के धमाकों ने हिजबुल्लाह के साथ ईरान को युद्ध में कूदने के लिए तैयार कर दिया है। इसलिए इज़राइल और अमेरिका के खिलाफ उसका युद्ध किसी भी वक्त शुरू हो सकता है।
آمریکایی‌ها همونطور که گفتم پیام هایی رو میدن، به ما هم پیام دادن. پیامشون به ایران شامل تأکید بر خویشتن‌داری و عدم گسترش جنگ بود. ما به آمریکایی‌ها پاسخ می‌دهیم که ما به دنبال گسترش جنگ نیستیم، اما خویشتن‌داری نمی‌تونه یک جانبه باشه. شما نمی‌تونید به حزب الله لبنان توصیه بکنید خویشتن‌داری بکنه، بعد به نتانیاهو بگویید دست شما رو باز می‌گذاریم، هر جنایتی رو می‌خوای علیه غیر نظامیان انجام بدهید.
इज़राइल का दावा है कि हिजबुल्लाह के पास करीब 1.5 लाख रॉकेट हैं, जिसके टारगेट पर इज़राइल है। 1.5 लाख रॉकेट क्या कर सकते हैं, इसका अंदाजा इस बात से लगाइए।
7 अक्टूबर को हमास ने इज़राइल पर एक साथ 5000 रॉकेट दागे, जिसकी वजह से इज़राइल का आयरन डोम भी पूरी तरह से नाकाम हो गया। सवाल यह है कि अगर ईरान इज़राइल पर हमला करता है तो फिर क्या होगा?
ऐसे हालात में अमेरिका क्या करेगा, क्योंकि ईरान के आसपास अमेरिका के इतने मिलिट्री अड्डे हैं जहां से ईरान के खिलाफ हमले लॉन्च किए जा सकते हैं। इसलिए कोई शक नहीं कि गाजा में युद्ध के साथ साथ अब इज़राइल से पहले उसने अमेरिका के फौजी अड्डों को अपने टारगेट पर ले लिया है। ईरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिट्री बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से ज्यादा अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। इसमें कुवैत में 10 सैन्य अड्डे हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से ज्यादा सैनिक हैं। बहरीन में अमेरिका ने 12 अड्डे बनाए हैं और यहां उसके 3,700 से ज्यादा फौजी तैनात हैं। सऊदी अरब में अमेरिका के 10 मिलिट्री बेस हैं, यहां 3,000 अमेरिकी सैनिक तैनात हैं। ओमान में अमेरिका के 6 अड्डे हैं, यहां उसके 600 सैनिक तैनात हैं। संयुक्त अरब अमीरात में अमेरिका के 3 अड्डे हैं और यहां उसके 5,000 सैनिक तैनात हैं। कतर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिट्री बेस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं। ये वो देश हैं जहां से ईरान बहुत ज्यादा करीब है। लेकिन ये अड्डे भी ईरान की जद में हैं और इस वक्त इज़राइल तक उसकी मिसाइलों की रेंज में आ चुका है। ईरान के ड्रोन की रेंज भी बढ़ती जा रही है। अब पश्चिम एशिया के वो इलाके भी उसकी पहुंच में हैं जहां अमेरिका के अड्डे हैं और इस वक्त नेतन्याहू और बाइडन दोनों ईरान की बढ़ती ड्रोन पावर को लेकर काफी बौखलाए हुए हैं। अगर इज़राइल और लेबनान बॉर्डर पर युद्ध होता है और इसमें ईरान भी शामिल हो जाता है तो समझ लीजिए इन सभी अड्डों से ईरान पर हमले लॉन्च किए जाएंगे या फिर ईरान इनको अपने मिसाइल अटैक से मिट्टी में मिला देगा। ईरान पहले ही अमेरिका को अपने आसपास बर्दाश्त नहीं कर पा रहा और अब गाजा इज़राइल के बीच युद्ध ने युद्ध का एक नया बहाना दे दिया है।